किस exercise से आप अपने legs और glutes muscle को सबसे ज़्यादा dominant कर सकते हो जब आप shoulder width squat करते हो तो इसमें आपका quad muscle सबसे ज़्यादा dominant होता है जब आप stool या फिर bench squat करते हो तो इसमें आपका hip muscle सबसे ज़्यादा dominant होता है और यह आपकी काफ मसल के लिए तो लेग और ग्लूट्स वरकाउट के लिए आप इन वारियेशन को ट्राइ कर सकते हैं और ऐसी मोर वीडियो के लिए आप हम फॉलो कर सकते हैं